Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे heat zones of the earth. ठीक, अब देखिए heat zones यहां पे लिखा हुआ है, मैंने उसको पहले से भी हाईलाइट कर दिया। heat zones क्या होते हैं? हमने पिछले वीडियो में क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि equator, ट्रॉपिक ऑफ, मतलब equator, north pole और साउथ पोल के अलावा भी दूसरे इंपॉर्टेंट पैरेलल लैटिट्यूड्स होते हैं। ठीक है, जो दूसरे इंपॉर्टेंट पैरेलल लैटिट्यूड्स हैं वो कौन-कौन से थे? Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, Arctic Circle और अंटार्कटिक सर्कल, चार थे। ठीक है, अब वो क्लासिफाई क्यों किए गए थे? क्योंकि उन लैटिट्यूड्स के बीच में, उन पैरेलल लैटिट्यूड्स के बीच में जो कैटेगरी बनाई है वहां पे अलग-अलग अमाउंट में हीट रिसीव की जाती है और इस हिसाब से वो अलग-अलग heat zone बनाते हैं। ये heat zone मतलब सिंपल सी चीज है कि एक एरिया में जितनी हीट है वो एक जोन हो गया, दूसरे एरिया में जितनी हीट है वो दूसरा जोन हो गया। तो वो heat zones क्या है वो समझते हैं। देखो ये आपकी बुक में डायग्राम आपके पास भी है, मेरे पास भी है, दोनों के पास है। ठीक है, यहाँ पे जैसे आप देखोगे तो एक ग्रीन कलर में जो जोन है उसे क्या कहा जा रहा है? toroid zone कहा जा रहा है। क्या होता है toroid zone ये समझेंगे। ठीक है, फिर अगर आप देखोगे तो north temperate zone, south temperate zone, मतलब नॉर्मली हम टेम्परेट जोन कह लेते हैं, तो ऑरेंज कलर में दो जोन दिख रहे हैं आपको जो टेम्परेट जोन कहला रहे हैं। ये क्या होते हैं ये भी समझेंगे। फिर ऊपर देखोगे तो फ्रिजिड जोन लिखा है, ठीक है, north pole और साउथ पोल के पास दोनों की दोनों ही जगह फ्रिजिड जोन लिखा है। तो ये फ्रिजिड जोन क्या होता है ये भी हम समझेंगे। ठीक है, तो अब देखिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है toroid zone क्या होता है। तो the mid day sun is exactly overhead at least once a year on all the latitudes between Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. Simple सी चीजें देखो, हमने क्या बोला यहाँ पे, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर रहेगा 23 डिग्री और ये रहेगा Tropic of Capricorn 23 degree 30 minutes, north और साउथ रिस्पेक्टिवली, मतलब नॉर्थ हेमिस्फीयर में ये और साउथ हेमिस्फीयर में ये। अब इतने एरिया को हम टॉरिड कह रहे हैं। टॉरिड क्यों कह रहे हैं वो समझना। जो सनरेज होती है, देखो सन वैसे तो चलो बड़ा ही बनाते हैं, नहीं तो आप बोलोगे कि आपने अर्थ यहाँ, ठीक है। अब सनरेज जो है, तो सनरेज क्या होती है, साल में कम से कम एक बार ये जो इतना एरिया रहता है, तो इतने एरिया में हमेशा सनरेज मतलब हमेशा सनरेज रहती है, एक तो एकदम एकदम स्ट्रेट सनरेज रहती है, और एक पॉइंट ऑफ टाइम पे क्या रहेगी, जीरो डिग्री पे रहेगी, एकदम स्ट्रेट सनरेज। ठीक है, एक पॉइंट ऑफ टाइम पे one degree, two degree, three degree, four degree, five degree, तो ये 23 डिग्री 30 मिनट्स नॉर्थ तक सनरेज डायरेक्ट जाती है साल में कम से कम एक बार। ठीक है, अब क्यों होता है ऐसा ये भी समझा देता हूं मैं आपको। देखो सिंपल सा प्रैक्टिकल देखेंगे हम, उसमें समझ आना चाहिए। मान लो ये सन है, ठीक है, सन है, तो अब सनरेज यहां पे जा रही है अभी, तो अभी सनरेज मान लो यहां पे जा रही है सीधे, ये सनरेज देखो, ये एल्बो पे आप सन मानो और ये सनरेज जा रही है, तो सनरेज अभी कहां पे है, अभी हम देख रहे हैं तो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे आ गई है। अब यही जब सन रोटेट करके इधर आ जाएगा, ठीक है, इस तरह से, तो अब सनरेज कहां जाएगी, तो अब सनरेज अगर आप देखोगे तो अब ये कहां जा रही है, ऊपर की तरफ जा रही है, मतलब अब पहले यहां थी डायरेक्ट सनरेज, अब सनरेज यहां आ गई है। तो जैसे जैसे सन क्या करता है, अर्थ क्या करता है, सन को रोटेट करता है ना, मान लो ये सन है तो अर्थ रोटेट करता है इस तरह से सन को, तो रोटेशन के चलते क्या होता है कि सनरेज जो है तो वो इतने एरिया में toroid zone में फ्लक्चुएट होती रहती है, ठीक है। तो ये जो एरिया है ये सबसे ज्यादा मैक्सिमम सनरेज को रिसीव करता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, toroid zone कहा जाता है, ठीक है। This area receives the maximum heat. आया ना समझ में? तो एक जोन तो हमने इस हिसाब से बनाया। तो जो पिछले वीडियो में शायद किसी को डाउट रह गया होगा, क्या डाउट रह गया होगा कि ये इमेजिनरी लाइंस, ये वाली जो लैटिट्यूड्स हैं, तो इन लैटिट्यूड्स को इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दे रहे हैं आप, इंपॉर्टेंट पैरेलल लैटिट्यूड्स क्यों बोल रहे हैं? तो उसका कारण ये है कि इतना एरिया जो इसमें सन अपना पूरा एरिया समझ के डायरेक्ट सनरेज देता है, ठीक है, और ये toroid zone कहलाता है। अगला क्या है, टेम्परेट जोन। देखो टेम्परेट जोन क्या होता है, तो mid day sun never shines overhead on latitudes beyond the tropics, Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. तो जैसे अभी जो ऊपर बताया कि ये बाउंड्री हो गई सन की, इसके ऊपर डायरेक्ट देखो ऐसा नहीं है कि यहां एकदम अंधेरा रहेगा, अंधेरा कायम रहे, ठीक, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, लेकिन यहां पे जो सनरेज जाएगी तो वो डायरेक्ट नहीं जाएगी, डायरेक्ट ओवरहेड नहीं जाएगी, ठीक है। मतलब जैसे होता है ना ऐसा कि आप क्या कर रहे हैं, आप मान लो एक ये वॉल है, ठीक है, इस वॉल के यहां पे बैठे हो पीछे, तो मॉर्निंग टाइम है और, और कुछ नहीं, सिर्फ एक वॉल है, तो अब क्या होगा कि आप यहां पे बैठे हो तो आपको सनलाइट तो दिखेगी, उजाला दिखेगा, ऐसा नहीं कि एकदम अंधेरा हो गया, लेकिन आपके ऊपर सनरेज डायरेक्ट आ रही है क्या? नहीं आ रही है। लेकिन वही वॉल के बाद में इधर की तरफ जो एरिया है, जहां तक वॉल की हाइट के कारण जो शेडो बन रही है, शेडो के आगे तो सनरेज डायरेक्ट जाएगी ना। तो ये बस वही चीज है कि यहां तक क्या है, कोई वॉल नहीं है एक तरह से देखा जाए। यहां इसके बाद में क्या होता है कि जो सनरेज जा रही है तो वो थोड़ी सी क्या टिल्ट होके जा रही है, डायरेक्ट नहीं जा रही है, ठीक है। तो mid day sun never shines overhead on the latitude beyond tropics. तो ये ट्रॉपिक्स जो है, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, इसके ऊपर इसके नीचे डायरेक्ट जो मिड डे सन रहता है वो डायरेक्ट मतलब सनरेज नहीं पहुंचाता अपनी, डायरेक्ट नहीं पहुंचाता तो थोड़ी सी टिल्टेड पहुंचाता है, ठीक है। तो the angle of sunrays goes on decreasing towards the pole. तो मतलब क्या होगा कि यहां थोड़ी टिल्ट, यहां और उससे ज्यादा टिल्ट, यहां उससे और ज्यादा टिल्ट, तो थोड़ी सी टिल्टेड रेज जाएगी जैसे जैसे आप पोल्स की तरफ जाओगे, ठीक है। तो therefore this zones has moderate temperature. तो यहां पे हमने क्या बोला कि मैक्सिमम हीट रिसीव होती है तो मैक्सिमम टेम्परेचर रहता है। तो जैसे अब इंडिया इंडिया कहां लाई करता है ये बताता हूं मैं आपको। देखो इंडिया की पोजीशन कुछ ऐसी है, मध्य प्रदेश देखा आपने, मध्य प्रदेश जो सेंट्रल स्टेट है इंडिया का, सेंट्रल में एकदम, तो उस स्टेट के बीच से निकला है एकदम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो आधे इंडिया में बहुत गर्मी रहती है, इसीलिए साउथ इंडिया में जितने भी स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं वो बताएंगे वहां पे समर्स और स्ट्रांग होते हैं, समर्स में और गर्मी लगती है और साल भर गर्मी तेज रहती है। लेकिन जैसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर तो अब दिल्ली वगैरह में ठंड विंटर्स कितने भयानक हो जाते हैं, कश्मीर वगैरह वहां पे ठंडा रहता है। क्यों? क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर फिर सनरेज धीरे धीरे क्या होने लगती है, मॉडरेट होने लगती है, ठीक है। This zone has moderate temperature. आया समझ में? ठीक। अब आगे क्या है देखो, दो जोन तो पढ़ ली हमने, अब तीसरा जोन कौन सा है हमारा? तो तीसरा जोन है फ्रिजिड जोन। फ्रिजिड जोन्स क्या होते हैं? तो फ्रिजिड जोन्स भी कहां आएंगे अब देखो, तो ट्रॉपिक्स, दोनों ट्रॉपिक्स के बीच में, tropic of Cancer, tropic of Capricorn के बीच में तो toroid zone हो गया। ऊपर देखेंगे हम तो टेम्परेट जोन, ये जो ऊपर जोन होता है वो टेम्परेट जोन कहलाता है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से आर्टिक सर्कल तक, आर्टिक सर्कल बताया था हमने आपको, इंपॉर्टेंट जो पैरेलल बताया था उसमें, तो ये क्या रहेगा, north temperate zone और ये south temperate zone रहेगा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से अंटार्कटिक सर्कल तक, ठीक है। अब इसके ऊपर नीचे क्या, तो ऊपर आर्टिक सर्कल के ऊपर और north pole और अंटार्कटिक सर्कल के नीचे और साउथ पोल, इतना एरिया जो रहेगा ये वाला पूरा, ये फ्रिजिड जोन कहलाता है। फ्रिजिड, फ्रिजिड जोन क्या होगा, जहां पे सब कुछ जम गया हो, ठीक है, फ्रोजन। तो यहां पे वही बताया गया है कि नॉर्थ हेमिस्फीयर में area lying between Arctic circle and north pole, ठीक है, तो area lying between Arctic circle and north pole. फिर सदर्न हेमिस्फीयर में क्या, area lying between Antarctic circle and south pole, तो ये Antarctic circle and south pole, तो ये जो एरिया इसे फ्रिजिड जोन कहा जाता है। This zone is very cold, बहुत ठंडा रहता है। अब आप बताएंगे कारण इसका, क्यों ठंडा रहता है ये, तो इसके ठंडे रहने के पीछे का कारण समझिए। इसके ठंडे रहने का पीछे का कारण ये होता है कि जब सनरेज यहां पे स्लैंट होते हुए आ रही है तो वो पोल पे आते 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 बहुत ज्यादा स्लैंट हो जाती है, मतलब डायरेक्ट सनरेज नहीं आती है। डायरेक्ट की जगह क्या होती है, जैसे सन है तो अब ऐसा है, अगर मान लो अर्थ, मैंने आपको एक्सिस समझाया था, हाँ एक और चीज देखो, कारण भी बता ही देते हैं आपको, ठीक है। सनरेज टिल्ट क्यों हो जाती है, जो यहां पे जैसे लिखा है रेज आर ऑलवेज स्लैंटिंग, मतलब झुकी हुई रेज क्यों आती है, तो झुकी हुई रेज का कारण समझो। अभी क्या है, अभी ऐसा हो रहा है मान लो कि यहां पे सन है तो सन को क्या दिख रहा है, साउथ पोल तो अच्छे से दिख रहा है, ठीक है, और नॉर्थ में भी यहां तक चीजें दिख रही है, कहां तक, ये जो हमारा सर्कल है ऊपर वाला, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और आर्टिक सर्कल, तो आर्टिक सर्कल तक क्या हो रही है, चीजें दिख रही है। यहां पे आर्टिक सर्कल 66 डिग्री, तो सनरेज अभी इतने एरिया में डायरेक्ट है। देखो ना, मैं अगर यहां से ऐसे देखूंगा, आप खुद देखो, चलो ठीक है, अब आपको समझ में आएगा, आप सन हो, ठीक, आपको अभी क्या दिख रहा है, आप सन हो तो आपको नीचे वाला पोर्शन और यहां तक एकदम क्लियर चीजें दिख रही है, लेकिन क्या हो रहा है, ऊपर वाला एकदम क्लियर नहीं दिख रहा है। तो वैसे ही सन होता है कि सन जब देखेगा तो सनरेज जो पहुंचाएगा वो, तो एक समय पे क्या होगा, सदर्न पोल और आर्टिक सर्कल जो है ऊपर वाला वहां तक जाएगी, लेकिन north pole पे नहीं जा पाएगी सनरेज। जाएगी तो सही, ऐसा नहीं कि एकदम अंधेरा रहने वाला है, उजाला तो होगा, ठीक है, डे लाइट तो होगी, लेकिन वो जो हीट की बात कर रहे हैं वो हीट नहीं होगी। क्यों? क्योंकि rays are always slanting and provides less heat. Rays slanting होती है, बहुत झुकी हुई रहती है, तो इसलिए हीट नहीं मिल पाती है। तो एक समय पे ऐसा रहेगा जब हमारे यहां विंटर्स होंगे और जब समर्स होंगे हमारे यहां, तो इस तरह की सिचुएशन हो जाएगी। तो अब मुझे क्या दिख रहा है, अब मुझे north pole दिख रहा है, साउथ नहीं दिख रहा। तो इस समय पे साउथ पोल पे क्या रहेगा, डायरेक्ट सनरेज नहीं जाएगी। साउथ पोल पे क्या रहेगा, बहुत ज्यादा हार्श विंटर्स रहेंगे। अब जैसे खुद देख लो, अब इस, इस, इस एंगल से अगर देखोगे तो north pole आपको दिख रहा है लेकिन साउथ नहीं दिख रहा है, आया ना समझ में? तो ये सिंपल सा खेल है किस चीज का, ये सिंपल सा खेल है सनरेज का, और सनरेज के हिसाब से हीट डिस्ट्रीब्यूटेड रहती है और उस हीट डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से हमने अलग-अलग heat zones बना दिए हैं। अब बताओ जरा, आया मजा, समझ में आई सारी चीजें, ठीक है। So this was all about heat zones of the earth. अब देखो क्या होता है, तो जो फ्रिजिड जोन होते हैं तो वहां पे सब बर्फ जमा रहता है, इस तरह से पोलर बियर बढ़िया पिकनिक बना रहे होते हैं, ठीक है, वो सारा सब कुछ होता है। फाइन, ये तो हमने पूरा लैटिट्यूड वाला पार्ट समझ लिया चैप्टर का कि लैटिट्यूड्स कौन-कौन से होते हैं, क्या काम होता है, कैसे उनमें हीट डिस्ट्रीब्यूटेड रहती है, लैटिट्यूड कंप्लीट। अब देखते हैं लॉन्गिट्यूड का क्या काम होता है, क्या सिग्निफिकेंस होता है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम वही पढ़ने वाले हैं। आई होप यहां तक सारी चीजें समझ में आई हैं। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask the question. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.